Hi everyone, very good morning to all of you guys. आप सभी लोगों का स्वागत है अपना Unacademy UPSC के इस platform पे, जहां जब हम लोग बात करने वाले हैं current affairs के अंदर। Current affairs में क्या कुछ खास है आपके लिए आज के लिए, वो उसके ऊपर हमारी चर्चा होने वाली है, जो आपके एग्जामिनेशन के लिए के लिहाज से बेहद महत्वपूर्ण होने वाला है। तो गाइज मैं चाहूंगा एक बार प्लीज सेशन को लाइक और शेयर जरूर कर दीजिए, जितने भी लोग हैं please do like and share this session maximum, ठीक है। और मेरी आवाज आप लोगों तक पहुंच रही है, मुझे एक बार प्लीज कंफर्म करें मेरी आवाज आप लोगों तक पहुंच रही है तो ठीक है। सो we will proceed, ठीक है गाइज। आज ये देखते हैं क्या कुछ खास है, काफी कुछ है आज आपके लिए, काफी इंटरेस्टिंग बातें भी हैं। So you all are on India's learning platform, that is your Unacademy. और ये आपके इंडिया के best of the educators are here only, ठीक है। एंड current affairs पर फॉर UPSC CSE के लिए भी हम लोग बात करने वाले हैं। And it's about me, it's a very small piece of information in regard to me, so you can see me here. And this is the Telegram group, polity guru का है, इसे ज्वाइन जरूर कर लीजिएगा गाइस। एंड आज हम लोग current affairs में भी बात करना शुरू करेंगे। जो फर्स्ट आर्टिकल है आज का पीएम केयर्स फंड को लेकर के। आप जानते हैं पीएम केयर्स फंड को लेकर काफी कुछ ज्यादा जो है सो न्यूज में रहा है हमेशा से, always there is something in the news, ठीक है। <clears throat> So always there is something something in the news. तो अभी भी हम लोग बात करेंगे क्या कुछ खास न्यूज में है, उसकी चर्चा थोड़ी सी अभी हम लोग कर लेते हैं। There is, ठीक है, सो देख लेते हैं कि क्या है न्यूज के अंदर पीएम केयर फंड के अंतर्गत, इसके अंदर अभी हम लोग थोड़ी सी चर्चा कर लेते हैं, ठीक है। क्यों न्यूज में रहा है इसके बारे में बात करेंगे। देखिए, एंड पीएम केयर्स फंड को लेकर हम लोग अभी बात करना चाह रहे हैं तो एक्चुअली इसके लेकर विवाद क्या है ये हमें समझना होगा। एक पीआईएल दायर किया गया था, शायद आप लोगों को पता होगा बैकड्रॉप में, क्योंकि काफी दिनों से ही चलता आ रहा है, कल भी कुछ आया है इसलिए ये हमें कवर करना है, इंपॉर्टेंट है कि जो पीएम केयर फंड होना चाहिए, पीएम केयर फंड उसकी उसका ऑडिटिंग होना चाहिए। ऑडिटिंग का मतलब जो कैग हमारे यहाँ है, मैं थोड़ा मसला समझा देता हूँ आपको, समझने में थोड़ी सी आसानी रहेगी फिर इस आर्टिकल को, कि कैग आप जानते हैं कि भारत में कोई भी खर्च अगर हो रहा है, भारत के संचित निधि से हो रहा है, कंटिजेंसी फंड से हो रहा है, स्टेट के कॉन्सोलिडेटेड फंड से हो रहा है, कंटिजेंसी फंड से हो रहा है, कहीं से भी पैसा अगर खर्च हो रहा है तो उन सभी की ऑडिटिंग जो है सो किसके द्वारा की जाती है, कैग के द्वारा किया जाता है। फिर उसके पार्लियामेंट्री उसके ऊपर डिस्कशंस होते हैं, फिर उसको जो है सो दे दिया जाता है पीएसी के पास, पब्लिक अकाउंट्स कमेटी के पास, कमेटी उसके ऊपर जो है सो उसका को रिव्यू करती है, फिर पार्लियामेंट्री डिस्कशंस होते रहते हैं। तो आप ये जानते हैं प्रक्रिया पूरी तरह होते रहती है। कुछ जो लोग जो स्पिरिटेड लोग हैं उनका ये कहना है कि जो पीएम केयर्स फंड है ना उसका भी कैग के द्वारा ऑडिट होना चाहिए, ठीक है, कैग के द्वारा उसकी ऑडिट होनी चाहिए, आरटीआई के द्वारा उसके बारे में डिटेल्स मांगे गए, क्या आया क्या खर्चा हुआ, इन सभी को डिनाई किया गया, आप जानते हैं। इस लेकर के, इस बात को लेकर के सुप्रीम कोर्ट में एक मसला को डाल दिया गया, एक जो एक जो है सो एक, एक डाला गया, एक पीआईएल को डाल दिया गया सुप्रीम कोर्ट में। अब सुप्रीम कोर्ट में मामला चल गया तो उसके पीछे का जो कंटेक्स्ट है, कंटेक्स्ट ये है कि लोगों का कुछ ये कहना है कि अगर हम बात करेंगे पीएम केयर्स फंड को लेकर, मैं थोड़ा बैकग्राउंड, ये सारी बातें आएंगी अभी, बस मैं बता दूं कि क्या था पीआईएल का मुद्दा क्या था ताकि आप समझ पाए केस क्या था। केस ये कहा गया कि पीएम केयर्स फंड को क्यों नहीं आर्टिकल 12 के अंतर्गत स्टेट की परिभाषा में शामिल किया जाना चाहिए। स्टेट, आप जानते हैं ना स्टेट का मतलब क्या है, स्टेट का मतलब सरकार, जो मैंने आप लोगों को पॉलिटी में डिफाइन करके बताया हुआ है। स्टेट की परिभाषा के अंदर क्यों नहीं शामिल किया जाना चाहिए।
क्यों प्राइम मिनिस्टर साहब को ये इस बात की इजाजत मिलनी चाहिए कि वो एक पैरेलल फंड को क्रिएट कर रहे हैं? अगर ये कॉन्सोलिडेटेड फंड ऑफ इंडिया नहीं है, इसकी क्या की समीक्षा नहीं की जा रही है, तो यहाँ पर पीएम केयर फंड के अंतर्गत जो नेशनल एम्बलेम हमारा है, अशोक स्तंभ जो चिन्ह है, जो उसको यूज नहीं किया जाना चाहिए, जो डॉट गॉव इन की वेबसाइट है वो यूज नहीं किया जाना चाहिए, नेशनल फ्लैग यूज नहीं किया जाना, एटसेट्रा, ये बातें कही गई। अगर ये सारी चीजें बातें यूज की जा रही है ताकि लगे ये सरकार का है, then why not it should be audited by और बाय जो है सो क्या क्या के द्वारा क्यों नहीं इसका जो है सो ऑडिट रिव्यू किया जाना चाहिए, क्यों नहीं किया जाना चाहिए, दैट शुड बी डन। तो इसीलिए बात को लेकर के मामला जो जुडिशरी में चला। और जब जुडिशरी में ये मामला चला तो लोगों ने इसके ऊपर डिस्कशन करना शुरू किया। अब डिस्कशन में जब आया तो पक्ष और विपक्ष, पक्ष का मतलब सरकार अपने पक्ष को रखेगी, जो जिन्होंने पीआईएल दर्ज किया उनकी तरफ से जो काउंसिल होंगे, जो वकील होंगे, वो अपना दलील पेश करेंगे। तो इन सारी चीजों को हमें समझना होगा। हमारे लिए क्या इंपॉर्टेंट क्या होगा कि हमसे ये सवाल पूछा जा सकता है कि पीएम केयर फंड क्या है, क्या आपको लगता है कि कैग की समीक्षा होनी चाहिए, क्या आपको लगता है कि कैग की स्थापना, ये पीएम केयर फंड की, की स्थापना करके एक समानांतर सरकारी फंड की स्थापना की गई, एटसेट्रा। ये सारी चीजें हैं जिसको हमें अब जो है सो ध्यान से समझना पड़ेगा, क्योंकि इसके अंदर पूरी तरीके से पॉलिटी इन्वॉल्व है। So that is very much important. Are you getting my points? So PM care fund को क्यों नहीं स्टेट की परिभाषा में शामिल किया जाना चाहिए? अगर यहाँ पर dot gov in email address के लिए यूज किया जा रहा है, अगर जो हमारा अशोक स्तंभ है वो राष्ट्रीय जो इंसाइना है, जिसको नेशनल सेना जिसको हम बोलते हैं, एम्बलेम बोलते हैं, वो जो हम यूज कर रहे हैं एटसेट्रा, तो यहाँ पर क्यों नहीं इसको ये पीएम पीएमओ ऑफिस के द्वारा ये रन करवाया जा रहा है, तो क्यों नहीं इसे स्टेट परिभाषा के अंदर डाला डाला जाना चाहिए, क्यों नहीं इसको कंसीडर किया जाना चाहिए और इसकी कैग के द्वारा भी इसकी समीक्षा की जानी चाहिए। अगर ऐसा नहीं हो रहा है तो इसका मतलब क्या है, there is something that is parallel to the government fund, ये parallel to the government government fund है। तो इन पूरी जो चर्चा है उसको हमें थोड़ा समझना पड़ेगा, क्योंकि यहां से क्वेश्चन बनने की पूरी की पूरी संभावना है। प्रीलिम्स में भी सवाल बन सकता है और मेंस के लिए तो ये सवाल बनता ही बनता है, ठीक है। Are you getting my guys my point? तो जो पूरा कंटेक्स्ट है, पहले हमें पूरे कंटेक्स्ट को समझेंगे। पहले हम न्यूज़पेपर के जो ये पूरा का पूरा है आठ दस लाइन है, पहले न्यूज़पेपर में क्या बातें आई हैं उसको थोड़ा समझ लेते हैं, that is called the context. फिर हम लोग उसके केस के बारे में बात करेंगे, केस में क्या है, क्या होना चाहिए, क्या पीआईएल की तरफ जो पीआईएल के जो जो अपीलेंट हैं उन्होंने क्या बातें कही हैं, उनकी तरफ से जो वकील साहब उन्होंने क्या बातें कही हैं, सुप्रीम कोर्ट के अंदर क्या डिस्कशन चल रहा है, इन सारी बातों की चर्चा अभी हम लोग करेंगे, तभी जाकर के पीएम केयर फंड को हम लोग समझ पाएंगे। महज केवल इतना जान लेना नहीं कि पीएम केयर फंड क्या है, हम ये भी बात करेंगे पीएम केयर्स फंड कब है, कब एस्टैब्लिश हुआ, क्या इसके अंदर है, ये सारी चीजें हम लोग डिस्कशन करेंगे। लेकिन हमें जो डिस्कशन करना होगा इन डिटेल डिस्कशन करना होगा about the PM CARES fund. So got the context, I believe you must be getting the context. आपको पूरा का पूरा बैकग्राउंड समझ में आ रहा होगा, पृष्ठभूमि आपको समझ में आ रही होगी। अगर समझ में आ रही है तो फिर हम लोग आगे बात करना शुरू कर लेते हैं, ठीक है। So this is what PM CARES fund के बारे में, ठीक है गाइस। आ जाइए, देखिए क्या है, PM care fund can not contract, ठीक है ना, बात समझते चलिएगा, एवरीथिंग एक एक शब्द। PM care fund can not contract out of the constitution, ठीक है ना। आउट ऑफ द कॉन्स्टिट्यूशन का मतलब क्या है कि ये संविधान के बाहर संविधान नहीं कर सकता, आउट ऑफ द कॉन्स्टिट्यूशन. सीधा मतलब इसको साधारण शब्दों में समझाने की कोशिश करूं कि PM CARES fund can not be run outside the constitution.
Just try to understand. So the PM CARES Fund cannot contract out the constitution and is a structure which is undermines the public accountability. और जो पीएम केयर फंड का जो स्ट्रक्चरिंग किया गया है, स्ट्रक्चरिंग का मतलब जो भी इसके साथ जो प्रोविजन किया गया है, जो फंड आ रहा है, फंड जा रहा है, फंड की ऑडिटिंग एटसेट्रा के बारे में जो कुछ भी प्रावधान किए गए हैं, that is that which undermines the public accountability, ठीक है ना। सो जो स्ट्रक्चर है which is being undermined by, uh, जो है स्ट्रक्चर है which undermines the public accountability को ये अंडरमाइन करता है। सो पहली बात हो गया कि PM care fund cannot contract out of the constitution and structure which undermines the public accountability, it was argued before the Delhi High Court. I am sorry, ये सुप्रीम कोर्ट में दिल्ली हाई कोर्ट में मसला चल रहा था, तो मैंने ये बातें कह दी थी, वो दिमाग से उतर गया था। तो सुप्रीम कोर्ट ने in the Delhi High Court में मामला चल रहा था। So PM CARES Fund cannot contract out of the constitution and is a structure which undermines the public accountability, and it was argued before the Delhi High Court, right? Now, can you have the Speaker of the House and some members creating a trust and saying please donate? क्या आपको लगता है कि स्पीकर ऑफ द हाउस को भी लोकसभा राज्यसभा के पास, can you have the speaker of the house, हो सकते हैं कि एंड सम मेंबर्स जो क्रिएट करें एक ट्रस्ट को एंड सेइंग प्लीज डोनेट, कि इसके अंदर आप डोनेट करें। Do you think that? Just try to understand the newspaper जो है जो लिखा गया। प्लीज अज्यूम, कृपया ऐसा मानिए, समझिए, the cause is extremely laudable, but does the constitution allow this, allow you to short up, set up, short, set up something parallel to parallel the government and say this is not subject to any rigor of the state? आपने ये बात की, can you have the speaker, क्या आपके पास जो है सदन के अंतर्गत कुछ मेंबर्स ऐसे हो सकते हैं that create a kind of trust saying people please donate, कि आप इसमें डोनेट करें, प्लीज डोनेट करें। Please assume the cause is is extremely laudable but does not constitute constitution allow it, allow you. अगर आपसे ये सारी बातें काफी अच्छा प्रशंसनीय कार्य है, लेकिन आपको ये समझना पड़ेगा क्या संविधान इस बात की इजाजत देता है। So does the constitution allow to short set up something parallel, ठीक है ना, कि क्या आपको संविधान इस बात की इजाजत देता है कि आप कुछ भी सरकार के समानांतर क्या अगर क्रिएट करें। This is not subject to any rigour of the state and CAG etcetera does not apply, और कैग वगैरह की जो है उसको कोई इसको रिव्यू नहीं कर सकता। सीनियर एडवोकेट श्याम दीवान, जिन्होंने पीआईएल किया है, उनके एडवोकेट साहब हैं बिल्कुल श्याम दीवान, इन्होंने ये बातें कोर्ट के अंतर्गत यानी कि high court, Delhi high court के अंदर रखा है। Representing the petitioner Samyak Gangwal argued before the division bench of acting chief justice Vipin Sanghi and Justice Naveen Chawla. So this is, are you getting my points? ये बातें यहां पर कही गई। Now the submission was made during the hearing of the petition filed by Gangwal seeking that PM Care funds be declared the state. यानी उन्होंने ये जो बातें कही हैं, उन्होंने ये जो बातें पीआईएल किया है, उनका ये कहना है कि जो हमारे पास पीएम केयर फंड है इसको स्टेट की परिभाषा में शामिल किया जाना चाहिए। That must be under the fold of the state. ये राज्य की परिभाषा के अंतर्गत आना चाहिए under article 12 of the constitution of India. जो संविधान के बारह है, आप जानते हैं संविधान का जो बारह है जो कि पार्ट थ्री के अंतर्गत कहा गया है, जिसमें स्टेट शब्द को परिभाषित किया गया है। इनमें इनका कहना है कि क्यों नहीं जो पीएम केयर, केयर फंड को जब स्टैब्लिश किया गया That is a very laudable work, जो कि बहुत अच्छा काम किया गया। अब इसको हम लोग क्यों नहीं स्टेट की परिभाषा में शामिल करें, so that it could come under the rigour of the state, ठीक है। जो जो स्टेट के जो भी प्रोविजंस हैं वो सारी चीज के ऊपर एप्लीकेबल हो, उसका कंट्रोल, रेगुलेशंस कंट्रोल हो, रिव्यू कंट्रोल हो, auditing review, everything, so that could be controlled by the state. So इनका ये कहना था कि जो पीआईएल दायर किया गया कि PM care fund be declared as the state under article 12 of the constitution of India. Lawyer argued that the government deeply controls the fund and has been established by the government through PMO. अब इन्होंने वकील साहब का कहना था सपोर्ट में कि हाँ भाई इसको किया जाना चाहिए, स्टेट की परिभाषा में शामिल किया जाना चाहिए। इसके बीच जो आर्गुमेंट आया उनमें उन्होंने कहा गया कि गवर्नमेंट ने इसे डीपली कंट्रोल कर रही है, सरकार ही इसे कंट्रोल कर रही है deeply, prime minister ex officio इसके चेयरमैन है। So government deeply controls the fund and has been established by the government through PMO, और इसको सरकार के द्वारा ही एस्टैब्लिश किया गया क्योंकि इसकी जो स्थापना की गई है वो प्रधानमंत्री कार्यालय के द्वारा की गई, पीएमओ के द्वारा की गई है। PM cares fund performs a public function, और ये जो पीएम केयर्स फंड है वो परफॉर्म क्या कर रही है, पब्लिक फंक्शन कर रही है। किसी को भी जैसे कोविड के दौरान तो लाया गया तो कोविड में जिसको जरूरत है उसको यहां से सपोर्ट देने के लिए इसको किया गया। तो PM care funds is doing what, that is public work, public service भी कर ही रही है, ठीक है, पब्लिक फंक्शन कर रही है, which is similar to the government functions. और ये सारी चीजें क्या है, सिमिलर टू गवर्नमेंट फंक्शन है। And PM cares fund utilizes the privileges, benefits and exemptions which are reserved for the state. और इसके अलावा जो पीएम केयर फंड है वो यूटिलाइज क्या करता है, इसके प्रिविलेजेस स्टेट के जो सुविधाएं हैं, benefits and exemptions which are reserved for the state. जैसे कि आप मान लीजिए इसमें डोनेट अगर करते हैं तो जो डोनर होगा उसको कोई भी टैक्सेशन का जो है एटीसी के अंतर्गत कोई टैक्स वैक्स देना नहीं पड़ेगा, मतलब इनकम टैक्स से आपका एग्जेम्पशन है, ठीक है ना, इतना आप समझ पा रहे हैं। तो इसमें इन्होंने कहा कि क्यों नहीं, एक्चुअली इन्होंने बड़ी सॉलिड बातें कही कि पीएम केयर फंड के बारे में कि पहले दो चीजें हैं कि क्यों नहीं इसको जो है सो आ, क्या के एम्बिट में आना चाहिए, परव्यू में आना चाहिए, जुरिस्डिक्शन में आना चाहिए। और दूसरी बात यह भी कही गई कि भाई इसके ऊपर क्यों नहीं इसे स्टेट की परिभाषा में शामिल कर दिया जाना चाहिए, ठीक है ना। अगर हम लोग बात करें कि बड़े अच्छी बात है, क्या हम इस बात की इजाजत देते हैं कि हम लोग कि पीएम केयर फंड को अगर हम स्टेट की परिभाषा में शामिल नहीं कर रहे हैं, अगर इसे हम कैग से रिव्यू नहीं करवा रहे, तो इसका मतलब हम सरकार के समानांतर कुछ चीजों को चला रहे हैं। अब इसको ऐसे भी समझिए कि क्यों नहीं हम कह रहे हैं कि सरकार के समानांतर है ये, हम इसका रिव्यू नहीं करवा रहे हैं, कैग से नहीं करवा रहे हैं, स्टेट की परिभाषा में शामिल नहीं कर रहे हैं। लेकिन पीआईएल में यह कहा गया कि यहां पर जो गवर्नमेंट ने इसे डीपली कंट्रोल करती है कि प्राइम मिनिस्टर साहब के अंदर है, उनके कार्यालय के द्वारा है, इसकी स्थापना भी सरकार के द्वारा प्रधानमंत्री कार्यालय के माध्यम से किया गया। हमने आपसे यह भी कहा कि गवर्नमेंट के कई जैसे नेशनल इंसाइनाज हैं, एम्बलेम्स हैं, वो हैं जो गवर्नमेंट का जो वेबसाइट है वो जो dot gov in dot in पे उसको मेल आईडी और मेल वगैरह उसको यूज का प्रयोग किया जा रहा है, ठीक है। इसके अलावा हम देखते क्या है कि ये स्टैब्लिश किया गया पीएमओ के through, PM care fund performs of public functions, और ये पब्लिक फंक्शन भी परफॉर्म कर रहा है जैसे कि सरकार करती है, गवर्नमेंट करती है, ठीक है। चाहे आप बाढ़ के समय कर लें, भूकंप के समय कर लें, आप कोविड के समय कर लें, वैसे ये काम भी कर रही है। इसके अंदर जो पैसा है वो पब्लिक फंक्शन कर रहा है, ठीक है ना, which is similar to the government function.
And PM cares fund utilizes privileges, वो सारा प्रिविलेजेस सरकारी, सरकार को मिलता है, स्टेट को मिलता है, उसके बेनिफिट्स और exemptions are reserve for the state, then why it should not be treated as a state? Are you getting my point? So this was a दलील, ये एक दलील था जो कि दीवान, जो एडवोकेट हैं दीवान साहब, उनका ये कहना था इस केस को लेकर के। Are you getting my points? You must be getting it. Now जो आज पूरा न्यूज़पेपर का एक्सर्प्ट है वो पहले मैं बता दूंगा। जो पिटिशनर हैं उनका कहना है, in the petition says contended that the citizens of country are aggrieved that a fund set up by the prime minister and with trustees, like इसके ट्रस्टी कौन है? इसके द प्राइम मिनिस्टर, इसके ट्रस्टीज हैं prime minister, ministers of home affairs, defence and finance has been declared to be a fund over which there is no government control. आप देखेंगे कि इस बात से लोगों को बड़ी खुशी थी कि एक पीएम केयर फंड बनाया गया, लोगों ने उत्साहित होकर इसमें फंड में कंट्रीब्यूशन भी दिया, लेकिन ये बात थोड़ी सी अच्छी नहीं लग रही है लोगों को। ये इनका जो पिटिशन में गंगवाल साहब ने कहा है, contended that citizens of the country are aggrieved that fund set up by the prime minister, ठीक है ना, और इसके जो ट्रस्टी हैं वो प्राइम मिनिस्टर हैं, और उनके जो खास जो मिनिस्टर्स हैं, जो होम मिनिस्टर्स होते हैं, डिफेंस मिनिस्टर्स होते हैं, फाइनेंस मिनिस्टर्स हैं, वो इसके ट्रस्टी हैं। बट इस पीएम केयर फंड के ऊपर में there is no government control. So इसके ऊपर में गवर्नमेंट का कंट्रोल होना चाहिए, there is no control of government, ठीक है ना, गवर्नमेंट का कोई भी कंट्रोल पीएम केयर फंड के ऊपर नहीं है। Are you getting the things? ठीक है ना, आप चीजों को आप समझ पा रहे हैं कि what is the contradiction. You need to understand कि कॉन्ट्रडिक्शन क्या है, विरोधाभास क्या है। इंटेंशन बहुत अच्छा है, चीजें बहुत अच्छी हैं, किया बहुत अच्छा जा रहा है, लेकिन इसके ऊपर जो रेगुलेशन होना चाहिए वो regulation that is a missing. It is something that is like working like a government, ठीक है ना, स्टेट है, गवर्नमेंट के ऑफिशियल्स इसके साथ इन्वॉल्व हैं, इंस्टीट्यूशंस इन्वॉल्व हैं, बट गवर्नमेंट के कंट्रोल के बिना है। सो इट इज समथिंग, अगर इस तरह कोई कहा जा रहा है, it is something parallel to the government, it is something parallel to the government fund. Are you getting the things? आप समझ पा रहे हैं चीजों को? So this, this is the main thing that we need to understand, ठीक है ना, हमें इसको समझना पड़ेगा, ठीक है, there is no government control. So this is the things now. Now अब आइए केस के ऊपर चलते हैं। ये तो हमने समझ लिया कि अभी किस बात को लेकर यहां पर चर्चाएं हो रही थी। अब थोड़ा केस को समझने की कोशिश करते हैं। Just try to understand the case in fact क्या है इसमें। पिटिशनर जो हैं, जिन्होंने पीआईएल किया, seeks declaration of the PM care fund as a state. उनका ये कहना है, उनका ये मानना है, उनका, उनकी ये इच्छा है, वो चाहत उनकी ये है कि जो पीएम केयर फंड है उसको डिक्लेयर किया जाना चाहिए पीएम केयर फंड को as a state. That is in the definition of, what is the definition of article 12। 12 के अंतर्गत जो डेफिनेशन दिया गया है that should be over here. So petitioner seeks declaration of the PM CARES fund as a state. So this he said would attract consequential directions for. इसके लिए वो चाहते हैं कि सुप्रीम कोर्ट कुछ क्या करे, इसके लिए अपने डायरेक्शंस को दे। So what are those directions? Just try to understand this, ठीक है ना, वो डायरेक्शंस क्या होना चाहिए, क्या है डायरेक्शंस क्या है। तो पहला क्या है कि आपको ये डिस्क्लोज करना होगा, disclosing the funds audit reports periodically, यानी कि जो फंड है पीएम केयर्स फंड, इसकी जो ऑडिट रिपोर्ट है इसको पीरियोडिकली आपको डिस्क्लोज करना चाहिए। It needs to be disclose periodically, right. दूसरा है disclosing the funds quarterly details of donations, ठीक है ना, और उसके बाद ना इसका क्वार्टरली डिटेल्स जो है डोनेशंस का जो रिसीव हुआ है उसको आपको डिस्क्लोज करना चाहिए। Utilization thereof and resolution और एक्सपेंडिचर ऑफ द डोनेशंस, ठीक है ना, रिसीव्ड। इसके अलावा यूटिलाइजेशन, इसका प्रयोग क्या, उपयोग क्या किया, and resolution on expenditure of the donations, ठीक है, ये सारी चीजें आपको डिस्क्लोज करनी चाहिए। This is the second aspect. So इनका केस में ये भी कहा, इन द ऑल्टरनेटिव, अगर हम लोग बात करें विकल्प में, it is contended that in case in case PM care fund is not a state, अगर हम ये मान लें कि अगर ये स्टेट की परिभाषा में शामिल नहीं होता है, if that is not under the definition of the state, अगर ये स्टेट की परिभाषा में शामिल नहीं है, ठीक है, हमने ये कहा कि इसका जो है सो ये सारी चीजें क्लियर होनी चाहिए कि अगर स्टेट की परिभाषा में शामिल करें तो उनकी इच्छा है कि पीएम केयर फंड को स्टेट का रुतबा दिया जाए, दर्जा दिया जाए पीएम केयर फंड को, और इसके अंदर ये सारी चीजें पीरियडिकल जो है वो उसकी ऑडिटिंग रिपोर्ट और जो भी एक्सपेंडिचर्स है, जो रिसीविंग हुई है, रिसिप्ट्स आए हैं, एक्सपेंडिचर, उन सभी को आप डिस्क्लोज करें, ठीक है। अगर आप नहीं करते, if it is not considered as the state, ठीक है ना, तो क्या है? So in, uh, in the alternative, it is contended that in case of PM Care Fund is not a state under Article 12, then what? Center should widely publicize that PM Care Fund is not a government owned fund. तो केंद्र को यह कहना चाहिए कि जो पीएम केयर फंड है वो सरकार के द्वारा ओन नहीं किया जा रहा है। It is not being owned by the government. You should stop saying that it is owned by the government. ठीक है ना? सो इसमें यह कहा गया, जिस सेंटर शुड वाइडली पब्लिसाइज, इसको करना चाहिए, वाइडली पब्लिसाइज करे कि PM Care Fund is not a government owned fund. दूसरा, PM Care Fund should be restrained from using PM in the names website. अगर हम लोग बात करें कि अगर ये स्टेट की परिभाषा में नहीं आता है तो पीएम शब्द जो पीएम केयर फंड है इसमें से ये पीएम शब्द को हटा देना चाहिए, should be restrained from using PM prime minister, because prime minister is our representative, आप रिप्रेजेंटेटिव ऑफ ऑफ द गवर्नमेंट, वो हमारे देश के शासनाध्यक्ष हैं, हेड ऑफ द गवर्नमेंट हैं। So why we should you continue with this term PM prime minister? So its names on the websites, ठीक है ना, इसके नेम को वेबसाइट्स पे इन सारी जगहों से इसको हटा लिया जाना चाहिए। PM Care Fund should be restrained from using the state emblem, जो हमारा अशोक स्तंभ है उसको भी हमें यूज नहीं करना चाहिए, इसको भी विड्रॉ कर लिया जाना चाहिए, ठीक है, that is another thing. PM Care Fund should be restrained from using domain name, जैसे कि डोमेन नेम, जैसे कि आप लोग कोई वेबसाइट लेते हैं तो यू हैव सम डोमेन, तो उस डोमेन में PM Care Fund should be restrained from using domain gov in its website, ठीक है ना, गॉव को यूज नहीं करना चाहिए। PM Care Fund should be restrained from using PM's office as its official address, ठीक है ना, सो पीएम्स ऑफिस यानी पीएमओ ऑफिस का इसका ऑफिशियल एड्रेस के रूप में यूज नहीं किया जाना चाहिए, ठीक है ना। एंड शुड नॉट जो है इसका कोई भी जो है सेक्रेटेरिएट का सपोर्ट नहीं दिया जाना चाहिए, यानी जो सरकारी कोई भी सपोर्ट है that should not be given to the to to the to the to the PM Care Fund. Are you getting my point? So these are the certain objections. कहा गया कि इसको या तो आप स्टेट की परिभाषा में शामिल करें, अगर स्टेट की परिभाषा में शामिल नहीं करते हैं तो देर मैंने अभी आपसे कुछ देर पहले कहा, न्यूज़पेपर में आज कहा कि जो प्रिविलेजेस मिल रहे हैं, जो बेनिफिट्स मिल रहा है, जो कि रिजर्व है स्टेट के लिए, that should not be used by the PM Care Fund.
Simple as that. So these are the benefits that is taken by PM care fund, ठीक है। तो इसको यूज नहीं किया जाना चाहिए। नाउ अब आइए अबाउट पीएम केयर फंड के बारे में हम लोग बात करें, व्हाट एग्जैक्टली इज दिस, थोड़े से बातें जो एग्जाम में बाकी चीजें आप समझते ही हैं। पीएम केयर फंड जो है Prime Minister Citizen Assistance and Relief in Emergency Situation, that is called PM CARES Fund. Citizen Assistant Relief Emergency Situation Fund, that is called PM CARES Fund, Prime Minister's CARES Fund. A charitable trust है, that is a charitable trust, and trustees are Prime Minister, Defense Minister, Home Minister and Finance Minister. Charitable trust under the law, जो हमारा देश का लॉ है उसमें इसका स्टेटस जो है वो एक चैरिटेबल ट्रस्ट की तरीके से। So it has been established like a trust. Trust fund is not a fund of the government. जो ट्रस्ट का फंड है, ट्रस्ट का जो फंड है, it's not a fund of the government of India. ये गवर्नमेंट ऑफ इंडिया का फंड नहीं है, and its amount does not go in the consolidated fund of India. और इसका जो पैसा है that is not flowing into the consolidated fund of India. ये भारत के संचित निधि में नहीं जाता है। The PM CARES Fund was formed by the Prime Minister in March 2020 for a noble purpose of extending assistance to citizens in wake of COVID-19 pandemic, and huge donations were received across the world. ठीक है ना, जहां कहीं भी हमारा डायस्पोरा है वहां से भी पैसा यहाँ पे आया था। So that is the thing. So और मेरी बात सब लोग समझ पा रहे हैं? So that is the issue. ठीक है, सो इतना कुछ है यहाँ पर कोविड के बारे में समझना। इतनी बातें सभी लोग समझ पा रहे हैं? सभी को मेरी बात इतनी समझ में आ रही है? ठीक है, okay. So I believe it must be okay with everyone. ठीक है, so this is about the PM CARES Fund. ये हमने देख लिया, ये पीएम केयर फंड का उद्देश्य क्या था, क्या इसका पर्पस है, क्या इसका मैकेनिज्म है, that we understood now. Now अब आइए, the fund consist entirely of the voluntary contributions. इसमें जो पूरा पैसा आता है वो स्वेच्छा से आ रहा है by individuals, organisations, and does not get any budgetary support, does not get any budgetary support. जैसे आप जानते हैं कि जब कभी कोई पैसा खत्म हो गया तो आप सरकार क्या करती है, इसमें बजटरी सपोर्ट, बजट के माध्यम से इसमें पैसा डालती है। The fund will be utilized in meeting the objectives as stated stated above. ठीक है ना, और सरकार क्या करेगी, फंड को यूटिलाइज करेगी in meeting the objectives as stated above. Donations to Prime Minister CARES Fund would qualify for 80G benefits. तो आपने देखा कि जो भी डोनेशंस पीएम केयर फंड में दिया गया वो क्वालिफाई होगा 80G बेनिफिट्स के लिए for 100% exemptions under the Income Tax Act 1961. So this is the benefit. ठीक है, so donations to PM CARES Fund will also qualify to be counted as corporate social responsibility expenditure under the Companies Act 2013. और donation to PM CARES Fund will also qualify to be counted as CSR, जो आप जानते हैं expenditure under the Companies Act 2013. ठीक है ना, सीएसआर के रूप में भी इसको काउंट किया जाएगा कि कंपनी के पास अपना होता है कि आपके पास अपना टर्नओवर अगर होगा तो आपकी जिम्मेदारी थोड़ी सोसाइटी के प्रति बनती है, तो आप इसके लिए 2% जो अपने टोटल इनकम का टर्नओवर का जो लास्ट थ्री इयर्स का रहता है उसका जो है सो आप क्या करेंगे, उसको एक्सपेंड करेंगे। तो आप अगर इसमें डाल रहे हैं पीएम केयर्स फंड में तो वो भी सीएसआर के रूप में एक्सपेंडिचर कंसीडर किया जाएगा। So this is the things that you should, this is the benefits जो पीएम केयर फंड, अगर ये स्टेट नहीं है तो स्टेट के बेनिफिट्स पीएम केयर फंड के पास आ रहे हैं। मेरी बात समझ रहे हैं?
जो भी सीरियस स्टूडेंट है जस्ट समझने की कोशिश करिए, तो आप जो कोई भी समझ रहे हैं कि जो पीएम केयर फंड है अगर वो स्टेट नहीं है तो स्टेट के बेनिफिट्स क्यों, ये सवाल उठाया गया है, ये डाला गया है, और these are the benefits that is reaped by this fund. इस फंड के द्वारा इसको यूज किया जा रहा है। Now PM care fund has also get exemptions under the FCRA, ठीक है ना, foreign contribution regulation act, FCRA, and a separate amount account receiving foreign donations has been opened. So this enables PM Care funds to accept donations and contributions from individuals. ये इंडिविजुअल से भी ले सकते हैं, ऑर्गेनाइजेशन से भी ले सकते हैं, has been in foreign contribution based in foreign countries. So this is consistent with the respect to Prime Minister's National Relief Fund and, uh, PMNRF, और ये इससे PMNRF यानी प्राइम मिनिस्टर जो नेशनल रिलीफ फंड है उससे मिलता जुलता है। So PMNRF has also received foreign contributions, contributions as public trust since 2021, ठीक है ना। और इसमें पैसा जो है 2011 से पीएम, uh, जो है M, uh, PMNRF में जो पैसा है वो इसमें रिसीव किया जा रहा है। Also received, uh, foreign contribution as a public trust since 2011, right guys. So this was the scenario. तो इतना आपने देख लिया पीएम केयर फंड के बारे में। तो आपने क्या समझा पीएम केयर फंड के बारे में कि इसको लेकर क्या विवाद है कि क्यों नहीं इसे स्टेट में शामिल किया जाना चाहिए। इसके लिए पीआईएल दायर किया गया। जब पीआईएल दायर कर दिए कि कहा गया कि भाई इसकी ऑडिटिंग होनी चाहिए और आरटीआई के द्वारा इसकी रिपोर्ट मांगी गई, इसकी कुछ इन्फॉर्मेशन दी गई, तो ना तो क्या का इसका रिव्यू हुआ, ना ही आरटीआई में कुछ बातें कही गई। तब इन्होंने पीआईएल जाकर लगा दिया कहाँ पे, जो है दिल्ली हाईकोर्ट के अंतर्गत। दिल्ली हाईकोर्ट में ये बातें कही गई कि भाई पीएम केयर फंड को ये एक स्टेट की परिभाषा में शामिल किया जाना चाहिए क्योंकि ये स्टेट के जैसा काम करा है। उसके कारण मैंने आपको बता दिया। अगर ये स्टेट की परिभाषा में, में नहीं अगर आता है, it is not consider as, as the state, और इसका कैग से रिव्यू अगर नहीं हो रहा है, तो जो भी बेनिफिट्स इसको जो सरकार के लिए जो रिजर्व्स हैं, बेनिफिट्स हैं, ठीक है ना, वो और प्रिविलेजेस है, वो सारा इससे विड्रॉ कर लिया जाना चाहिए, ठीक है ना, विड्रॉ किया जाना चाहिए। एक तो दूसरी बात ये है। फिर तीसरा हमने ये जो एस्पेक्ट ये समझा कि पीएम केयर फंड की स्थापना क्यों की गई, इसका स्टेटस क्या है और कैसे ये काम करता है, इसके कौन ट्रस्टीज हैं, दीज आर द थिंग्स. तो इतनी बातें हम लोगों ने कर ली। अब इस आधार पे कुछ भी अगर प्रश्न पीएम केयर फंड को लेकर के आपके एग्जामिनेशन में बनता है तो मैं उम्मीद करता हूं कि आप निश्चित बच्चा है वो कोई भी विश्लेषणात्मक प्रश्न बने, एनालिटिकल क्वेश्चन बने या फिर आपके पास फैक्चुअल क्वेश्चन बने, definitely you be able to answer this question, ठीक है। नाउ सेकंड इंपॉर्टेंट टॉपिक जो है ट्विटर को लेकर के, आप सभी लोग हमसे पहले जान रहे हैं, ट्विटर, ट्विटर बिक गया, एलॉन मस्क ने खरीदा। एलॉन मस्क के पैसे की क्या कमी है, ट्विटर को उन्होंने खरीद लिया, ठीक है। So it is the only the news. तो आप थोड़ा सा ट्विटर के बारे में थोड़ी सी जानकारी ले लेते हैं, रख लेते हैं ट्विटर के बारे में भी, ठीक है। चलिए, सो यहां तो सभी को ठीक है ना, everyone is okay. Dilkhush Kumar, Dilkhush, world and education, Manas Ranjan, Tejas, Sudarshan, Shriram, Adarsh, Adarsh Chaturvedi, Manas Ranjan, everyone very good morning to all of you guys, very good morning, ठीक है।
Okay, now Twitter is the next topic. Twitter has announced to sell its social media company to world's richest man, world's richest man Elon Musk. Twitter ने अनाउंस किया to sell its social media company to world's richest man Elon Musk. It is one of the world's biggest deals in the tech world. Billionaire Elon Musk has taken control of the Twitter. The deal will be Musk acquire the social network for approximately 44 billion US dollar, with shares valued is for $54.20. So guys, uh, Musk had announced his takeover bid on April 14, calling it the best and final offer. ठीक है ना? So calling in it's his best and final offer, जो 44 billion US dollar का था. The deal comes just 4 days after Tesla and SpaceX CEO Musk Elon unveiled financial package to back the acquisition. ठीक है ना? Deal comes just 4 days after Tesla and SpaceX के CEO यही हैं. Tesla आप जानते हैं गाड़ी के लिए जाना था Tesla and SpaceX CEO Musk unveiled a financing package to back the acquisition. Now, Twitter has announced to sell its social media company to world's richest man Elon Musk, and it is on Mr. Musk that Twitter had tremendous potential. अब इन्होंने कहा कि भाई ये एक ऐसा platform, एक्चुअली उनका इंटेंशन क्या है कि ये ऐसा platform है जहां पर वैश्विक जनता, जो ग्लोबल पीपल है, जो ग्लोबल सिटीजन है, वो यहाँ आप करके अपने विचारों को अभिव्यक्त करती है और डेमोक्रेसी के लिए विचारों की अभिव्यक्ति बहुत ही ज्यादा मैटर करती है, बहुत ज्यादा महत्व रखती है। ठीक है, are you getting my points? तो उन्होंने कहा कि it is, it is on Mister Musk said Twitter had tremendous potential that he would unlock, जो अभी तक अनलॉक नहीं हुआ है। He also called for a series of changes from relaxing the content restrictions to eradicating fake accounts. उन्होंने कहा कि जो ट्विटर पे है, अभी जो सोशल मीडिया है, ये हैंडल है यहाँ पे, इसमें बहुत सारे जो है फेक, uh, अकाउंट्स पे बने हुए हैं, उन सभी को हटाया जाएगा। जो कई कंटेंट के रिस्ट्रिक्शंस हैं उसको भी, उसको रिलैक्स किया जाएगा। Mister Musk has suggested that this will give his him freedom to make changes he wants to the business. ठीक है ना, और ये चाहते हैं कि इसके अंदर वो सारी आजादी उनको मिले जो कि मिलना चाहिए था। तो अब उनके पास टेक ओवर के बाद ये आजादी उनके पास होगी, जो कुछ भी इसमें करना चाहते हैं that he would be done, he would be doing with that. He has been a steadfast proponent of free speech. ठीक है ना, he is a proponent of free speech, जो डेमोक्रेसी के लिए बहुत इंपॉर्टेंट होता है। On the platform, in the filing, filing to the US SEC, Musk wrote, I invested in Twitter as I believe in its potential to be the platform for free speech around the globe, and I believe free speech is a societal imperative for functioning democracy. उनको ये, उनका ये मानना है कि free speech is a societal imperative for a functioning democracy. He also wrote in the filing, Twitter has extraordinary potential, I will unlock it. ठीक है, अब अबाउट ट्विटर के बारे में बात करें कि इन्होंने क्यों इसका टेक ओवर किया और कैसे किया। Twitter is a free social networking micro blogging service है ये। Twitter free social networking micro blogging service है that allows registered members to broadcast short posts called tweets. Called tweets. Twitter members can broadcast tweets and follow other users' tweets by using multiple platforms and devices. Unregistered users can only read the those that are publicly available. इसमें कुछ कर नहीं सकते, लेकिन हाँ, पढ़ने की इजाजत अनरजिस्टर्ड मेंबर्स के पास ये होती है। This is about your Twitter, right?
नाउ अभी एक रिपोर्ट आया है, latest annual report for 2020-21 of Ministry of Home Affairs, ठीक है ना। और इसमें जो बातें की गई हैं वो सिटीजनशिप अमेंडमेंट एक्ट को लेकर कई बातें की गई हैं, हम उसके बारे में भी बात करने वाले हैं, ठीक है। So latest annual report for 2020 and 2021 of MHA, even as notification of the rules for the Citizenship Amendment Act remains pending. अभी तक हमने सिटीजनशिप अमेंडमेंट एक्ट तो पारित कर दिया, ठीक है, लेकिन इसको इंप्लीमेंट करवाने के लिए जो हमें रूल बनाने चाहिए थे उसका नोटिफिकेशन अभी तक जारी नहीं हुआ है। So notification of the rules for CAA अभी तक remains pending over two years, ठीक है ना, अभी दो साल से ये पेंडिंग पड़ा हुआ है। So the government has said the legislation is compassionate and ameliorative and does not deprive any Indian of citizenship, the Ministry of Home Affairs has said in its latest annual report for 2020 और 21 के लिए, ठीक है। So now what are the features of uh, CAA? हम बात करें <clears throat> तो पहले जो कई प्रकार का जब देखिएगा डर है लेकर के, इन सभी के बारे में सरकार ने बताया गया है कि CAA does not apply to Indian citizens, यानी कि जो भारत के नागरिक हैं उनके ऊपर तो एप्लीकेबल है ही नहीं। जस्ट ट्राई टू अंडरस्टैंड, क्योंकि हम सभी लोग फीचर को जान ही रहे हैं। तो आप लिखने के लिए जब भी आप ये आएंगे सीएए को लेकर के, तो आप बताएं कि उनके लेकर के जो आ, जो डर है, जो आपके जो जो कंफ्यूजन का स्टेट है सीएए को लेकर के, वो आपको कहां तक लगता है this is a valid one, ठीक है ना। How we can restore the confidence of the people on this ameliorative जो लेजिस्लेशन है उसके ऊपर में कैसे हम लोग कर सकते हैं, ठीक है ना। Ameliorative and there are two word that has been used, ameliorative and compassionate. How we can develop the trust of the people over this Citizenship Amendment Act. तो ये सवाल आपके लिए हो सकता है, it can not be the exact the text, लेकिन इसके आसपास की चीजें हो सकती हैं, ठीक है ना। तो आपको समझना पड़ेगा। तो पहली बात यह है कि CAA does not apply to the Indian citizen, तो किसी को डरने की जरूरत नहीं। जो भारत के नागरिक हैं वो नागरिक हैं, उनको चिंता की बात ही नहीं। हाँ, कोई अगर रिफ्यूजी है, कोई अगर इलीगल माइग्रेंट है, तो वैसे भी नॉर्मल लॉ के अंतर्गत उनको यहाँ से जाना है, उनको एक्सट्रेडिशन होगा, उनको जो है डिटेन किया जाएगा एटसेट्रा, ठीक है, जो भी जो भी प्रोविजंस हैं। So CAA does not apply to Indian citizen, so nothing to shout about. एक तो ये बात कही गई। Therefore it does not in any way take away or abridge the rights of an Indian citizen, ठीक है ना। और किसी तरीके से किसी भी भारत के नागरिक का कोई भी अधिकार ये लेने नहीं जा रहा है, ना तो उनके अधिकारों को कम करने जा रहा है। जो आपके पास अधिकार संविधान के द्वारा दिए गए हैं, जो यहाँ के लॉ के द्वारा दिया गया है, that would be available to you, वो आपके लिए अवेलेबल होगा, आपके पास रहेगा। फर्दर द प्रेजेंट लीगल जो प्रोसेस है of acquiring Indian citizenship by any foreigner of any category as provided in Citizenship Act 1955 is very much operational and the CAA does not amend or alter this legal position in any manner whatsoever. ठीक है, उन्होंने कहा कि किसी को भी अगर भारत की नागरिकता अगर लेनी है, यानी कि जैसे आप जानते हैं नागरिकता लेने का तरीका है, कोई फॉरेनर के बारे में अगर बात करें तो दो तरीके हैं।
एक नेचुरलाइजेशन का और दूसरा रजिस्ट्रेशन का। आपने देखा है कि जो भारत के नागरिकता अधिनियम है 1955, उसमें कई प्रकार से नागरिकता को प्राप्त करने के बारे में बताया गया, जन्म से, वंश से, पंजीकरण से, देशीकरण से और भारतीय भूभाग में किसी नए क्षेत्र को मिलाए जाने से। तो कोई भी अगर विदेशी अगर कोई भारत की नागरिकता लेना चाहते हैं तो उनके लिए जो प्रावधान है पंजीकरण और देशीकरण के, वो एज इट इज है, वो इंटैक्ट है। तो वहां भी घबराने की जरूरत नहीं है कि सरकार किसी प्रकार से जो इंडियन सिटीजनशिप एक्ट 1955 के अंतर्गत फॉरेनर को ये अपॉर्चुनिटी प्रोवाइड करता है कि ही और she can take the citizenship of India, उसमें भी कोई चेंजेस नहीं है, ठीक है ना। तो यहां पे बताया गया CAA does not apply to Indian citizens, no it is going to abridge the right of any Indian citizens, और ना ही इसको कोई कर्टेल किया जा रहा है। इसके अलावा जो लीगल प्रोसेस है एक्वायरिंग इंडियन सिटीजनशिप का, दैट इज इंटैक्ट, जो प्रेजेंट है, दैट इज वो ऑलरेडी अभी तक ये हमारे पास अवेलेबल ही है, ठीक है ना। So act citizenship act 1955, it is very much operational, it is operational and CAA does not amend or alter this legal position in any manner whatsoever, ठीक है। तो ये भी बातें हो गई। Hence legal migrants of any religion from any country will continue to get Indian citizens once they fulfill the eligibility conditions already provided in the law for registration or naturalization, it has said, right? इतनी बात समझ गए। CAA, which aims to give citizenship to migrants belonging to Hindu. CAA क्या करता है, इसका उद्देश्य क्या है? ये एम करता है to give citizenship to migrants belonging to Hindu, Sikh, Buddhist, Jain, Parsi और Christian communities from Afghanistan, Bangladesh and Pakistan. जो बीएपी कंट्री है, बांग्लादेश, अफगानिस्तान एंड पाकिस्तान, उनके इन छह जो समुदाय के लोग हैं उनको नागरिकता प्रदान करना है। Was notified on twelfth December, notified on 12 December 2019 and came into force जनवरी 10 2020 को। लेकिन इसके लिए इंप्लीमेंटेशन के लिए कोई भी नोटिफिकेशन अभी जारी नहीं किया गया है, यानी इसको लागू नहीं किया गया है। The legislation evoked widespread protest across the country. आप देखते हैं कि जैसे ये आया था, जब इसको लेजिस्लेशन किया गया, लेजिस्लेट किया गया, तो पूरे देश में व्यापक रूप से हम देखते क्या है कि वाइड स्प्रेड प्रोटेस्ट हुआ across the country as read with the government's plan to conduct nationwide national registered citizens citizens enumeration. It was perceived as an attempt to deprive Muslims of Indian citizens. ठीक है, सो ये उनको लगा कि दिस इज एन एफर्ट ताकि भाई उनकी नागरिकता को छीना जा रहा है, ठीक है। इट वाज परसीव्ड, इनको लगा, but that is not true. The notification of its rules without which the law cannot be implemented. The notification of its rules, ठीक है ना, the notification of its rules continues to be pending, क्योंकि इसके बिना लॉ को हम इंप्लीमेंट नहीं करवा सकते जब तक कि गैजेट नोटिफिकेशन नहीं होगा <clears throat> तब तो we cannot implement it. <clears throat> The law cannot be implemented, continues to be pending with no commitment commitment from the government as to when it will happen. ठीक है ना, कभी it is going to happen. The annual report has attempted to once again allay fears in the north eastern over the legislation saying that exclusion, जो नॉर्थ ईस्ट में भी काफी ज्यादा कुछ ये डर था उनको भी यहाँ खत्म करने की कोशिश की गई है। Again allay fears in the north over the legislation saying that exclusion of the areas under the sixth schedule, ठीक है ना, and those covered under the IPL, that ILP, that is called inner line permit, permit regime would ensure protections of indigenous and tribal populations of the region, ठीक है ना। सो यहाँ पे बातें की गई, तो उनको भी कहा कि आपको कॉन्फिडेंस रखने की जरूरत है, यहाँ भी आपके साथ जो आपका शेड्यूल 6 के अंतर्गत है, जो आईएलपी है, उसके साथ भी कोई भी कोई भी एक्स्ट्रा प्रेशर नहीं आने वाला, क्योंकि लोगों को यह डर था खासकर नॉर्थ ईस्टर्न स्टेट्स में कि कई लोग जो बांग्लादेश से हमारे यहाँ आएंगे, जो रिफ्यूजीज हैं, जो पर्टिकुलर डेट को आ रहे हैं, तो यहाँ आकर उनको जब लीगलाइज किया जाएगा, <coughs> जब सिटीजनशिप दिया जाएगा, तो उनके रोजगार के ऊपर, उनके इंफ्रास्ट्रक्चर के ऊपर ये प्रेशर डालेंगे। यानी कि जो एडिशनल लोग हैं, जो यहाँ के लोकल पीपल नहीं है, जो यहाँ के ट्राइब्स नहीं है, या यहाँ के जो रहने वाले लोग नहीं है, उनके साथ इनका इन्फ्लक्स देकर, इनको सिटीजनशिप देकर यहाँ पे प्रेशर क्रिएट करने की कोशिश की जाएगी। That will be an additional pressure over the resources, infrastructure and everything, and of course on the employment opportunities. तो कहा गया यहाँ पे घबराने की जरूरत नहीं, यहाँ भी उनके लिए जो भी उनके जो डर था उसको भी यहाँ से खत्म करने की कोशिश की गई। एनुअल रिपोर्ट में ये बातें कही गई। अब हाईलाइट्स क्या क्या है इस एनुअल रिपोर्ट का, जो latest annual report for 2021 of MHA है, इसमें हाईलाइट्स क्या है, just try to understand this highlights, ठीक है ना। तो देख लेते हैं इस हाईलाइट्स में क्या क्या है। इसमें कहा गया कि रिपोर्ट सेट बिटवीन अप्रैल एक बीस से लेकर दिसंबर इकतीस 2020 तक, ठीक है, यानी कि लगभग हम लोग बात करें तो लगभग नौ महीने तक, नौ महीने आठ महीने तक, तीन हजार चौदह एंड दो सौ and two hundred seventeen cases of long term visa has been disposed of. जो लॉन्ग टर्म वीजा है उसको डिस्पोज किया गया by the Minister of Home Affairs for minority communities from Pakistan and Afghanistan respectively. दूसरा, इसी पीरियड में एक अप्रैल 2020 से इकतीस दिसंबर 2020 तक one case of LTV, that is called long term visa for minority community from Bangladesh, was also disposed of by the MHA. Even as total of 412 citizenship certificates were granted by various competent authorities, MHA plus authorities delegated powers of the central government in 7 states and 6 districts and districts to foreigners under the provisions of the Citizenship Act 1955, it said. ठीक है। During the period, 4 Pakistani civil prisoners and 20 Pakistani fishermen who had completed their sentence were repatriated to Pakistan. इसमें देखा कि 4 पाकिस्तानी जो सिविल प्रिजनर्स थे और 20 पाकिस्तानी फिशरमैन थे, उन सभी को भी जब उन्होंने अपना यहाँ पे सेंटेंस यानी कि जो उनका दंड था वो पूरा कर लिया, तो उनको भी यहाँ से रिपैट्रिएट पाकिस्तान कर दिया गया। While 9 Indian civil prisoners were repatriated by Pakistan to India. According to the report, as many as बत्तीस लाख उन्यासी हजार तीन सौ पंद्रह foreigners, including चार हजार सात सौ इक्यावन Pakistani nationals, visited India during the period despite a raging pandemic. Maximum number of the foreigners who visited India during this period, maximum, were from United States. America से आए थे, फिर उसके बाद बांग्लादेश से आए थे, फिर उसके बाद यूनाइटेड किंगडम से आए थे, फिर कनाडा से आए थे, फिर पोर्तुगाल से, फिर अफगानिस्तान से, फिर Germany and France, Iraq and then Republic of Korea से। तो सबसे ज्यादा कहां से आए थे ये याद रखिएगा, यूएसए से। जो मैक्सिमम था that was from the USA, then from Bangladesh, ये याद जरूर रखिएगा गाइस, ठीक है। चलिए Now, these 10 countries accounted for 71.23%, 23% of the total arrival of the foreigners during this period. According to the report, as many as 258 foreigners were deported by the foreign regional registration officers, ठीक है ना। इसके अलावा दो सौ अंठावन फॉरेनर्स को इनको डिपोर्ट भी किया गया, ठीक है, एफ आर ओ के द्वारा, that, uh, that is called foreign regional foreigners regional registration officers. During the period, most of the deported foreigners were from Bangladesh. आपके लिए दो चीजें यहाँ पर ध्यान में रखना है कि सबसे ज्यादा जो लोग हैं इस दौरान जिनको डिपोर्ट किया गया, as per this report, latest annual report, वो किस कंट्री में डिपोर्ट किया, that is in Bangladesh. सबसे ज्यादा जो लोग हैं एक इकतीस अप्रैल, एक, अ, मतलब कि तीस अप्रैल से लेकर के और आपका जो इकतीस, एक अप्रैल से लेकर के जो आपके पास, अ, इकतीस दिसंबर तक है, सबसे ज्यादा लोग आए हैं वो कहाँ से? यूएस है, देन फ्रॉम बांग्लादेश से आए लोग, ठीक है। And most of deported foreigners belonging to the Bangladesh followed by Afghanistan and Kyrgyzstan, ठीक है, ये याद रखिएगा, that is called Bangladesh, Afghanistan and जो है Kyrgyzstan, that is called back. Most of the deported, deported, uh, foreigners belong to Bangladesh and then followed by Afghanistan, Kyrgyzstan. So ये कुछ फैक्चुअल डिटेल है, इसको ध्यान में जरूर रखिएगा। सीए को लेकर जो विवाद हुआ उसको मेंस के पर्सपेक्टिव से देखिएगा, और ये फैक्चुअल जो डिटेल है ये आपके लिए प्रीलिम्स के लिए है। तो प्रीलिम्स के पॉइंट ऑफ व्यू से ये सवाल पूछा जा सकता है कि इस पीरियड में सबसे ज्यादा लोग कहाँ से आए, या इस रिपोर्ट में बताया गया तो वो अमेरिका से, देन किसके द्वारा, बांग्लादेश से। सबसे ज्यादा डिपोर्ट किए गए लोग वो कहाँ किए गए, that is from Bangladesh, then Afghanistan and then Kyrgyzstan. ये इतनी चीजें याद रखनी है हमें, that's it. One of the world's biggest deal in the tech world, billionaire Elon, ये कहां से आ गया? नाउ क्यूरिल आइलैंड, अब ये एक इंपॉर्टेंट न्यूज है, इसको भी थोड़ा हम लोग देख लेते हैं। क्यूरिल आइलैंड, ठीक है, ये है आपके पास रशिया, सखालिन द्वीप, ठीक है ना, और ये पूरा है जापान, ठीक है, ये आप देख रहे हैं जापान, ठीक है ना, इसके कई द्वीप हैं, होकाइडो द्वीप है, होन्शू होता है, तमाम इसके द्वीप हैं, ठीक है। अब ये जो यहाँ पे है, ये, ये जो आप देख रहे हैं, ये है this is called Kuril island, Kuril island, ठीक है। इसको लेकर विवाद है किसके बीच में, रशिया या सखालिन और ये जापान, इनके बीच में, ठीक है ना। इसके ऊपर में दोनों अपना अपना जो है सो क्लेम करते हैं, बाउंड्री क्लेम बाय जापान, ये जो बाउंड्री है that is called this one, कहते हैं ये जापान का हिस्सा है, ठीक है। और ये is called Kuril island, this is in the Pacific Ocean, this is sea of Okhotsk. ये इसको यहाँ का वाटर बॉडी को भी देख लीजिएगा, कौन कौन सा वाटर बॉडी है, that is important for you. क्यों न्यूज में है ये समझ लेते हैं। देखिए दरअसल क्या है कि 22 अप्रैल को जापान के डिप्लोमेटिक ब्लू बुक फॉर 2022 में डिस्क्राइब किया गया कि जो क्यूरिल आइलैंड है ना, वे जापान जिसको कॉल कहता है नॉर्दर्न टेरिटरीज और रशिया जिसको कहता है सदर्न साउथ क्यूरिल्स, ठीक है ना। इसको जापान कहता है कॉल्स नॉर्दर्न टेरिटरीज और रशिया इसको कहता है south Kurils are as being under Russia's illegal occupation, ठीक है। इसमें यह कहा गया कि जापान का जो डिप्लोमेटिक ब्लू बुक है 2022 का, उसमें कहा गया कि जो क्यूरिल आइलैंड है, ठीक है ना, वो जापान का नॉर्दर्न टेरिटरी है, जिसको रशिया कहता है कि वो साउथ क्यूरिल्स है, और उस पर यही जापान कहता है कि रशिया ने इलीगल ऑक्यूपेशन कर रखा है, इलीगल अवैध तरीके से कब्जा कर रखा है। So this is the first time in about two decades, लगभग 20 साल में जापान ने पहली बार ये फ्रेज यूज किया to describe the dispute over the Kuril island.
जो क्यूरिल आइलैंड को लेकर के जो अभी तक डिस्प्यूट है, जो विवाद है, इसके ऊपर लगभग हम देखें तो 20 साल में जो है पहली बार जापान ने कुछ बोला है। आर यू देखते हैं कि पूरी दुनिया में कई जगह एक ओरिएंटेशन हो रहा है। उधर आप देखिए यूक्रेन की तरफ देख लीजिए, इधर आप रशिया के साथ आप देख लीजिए, जापान का देख लीजिए, चाइना का भी आप देख लीजिए, जितने भी स्टेट है सबके साथ उसका जो है सो बॉर्डर डिस्प्यूट चल रहा है। So this is the first time in about two decades that Japan has used this phrase to describe the dispute over Kuril Island. Japan had been using softer language since 2003. Japan बहुत ही मीठे शब्दों में अभी तक इसके बारे में बात कर रहा था, क्यूरिल को लेकर सॉफ्टर लैंग्वेज का यूज कर रहा था, नॉर्दर्न टेरिटरीज कह रहा था, यानी कि जापान का नॉर्दर्न टेरिटरी है, saying that the dispute over the island was the greatest concern in Russia Japan bilateral ties. और अभी ये बात बोला गया है कि रशिया और जापान के बीच में जो द्विपक्षीय संबंध है उसमें एक बहुत बड़ा स्टम्बल ब्लॉक है ये, that is a big stumble block. So these are a set of four islands. अगर हम बात करें तो ये जो क्यूरिल आइलैंड है सेट ऑफ फोर आइलैंड्स है, situated between Sea of Okhotsk, जो आपने देखा ऊपर की तरफ नॉर्दर्न साइड में, and Pacific Ocean near the north of Japan northern most जो है इसका बोलते हैं प्रीफेक्चर है, that is called Hokkaido. Hokkaido, Honshu, ये सब आप जानते हैं, ठीक है। So set of four islands, both Moscow यानी कि Russia and Tokyo that is called Japan claim sovereignty over them and the island have been under Russian control since Second World War, ठीक है ना। रशिया और टोक्यो जो है जापान है, दोनों इसके ऊपर अपनी सॉवरेनिटी को क्लेम करते हैं, और ये जो आइलैंड्स हैं ये अंडर रशियन कंट्रोल है सेकेंड वर्ल्ड वॉर से, since Second World War, Second World War से, ठीक है ना, रशिया के पास है। Soviet Union had seized the islands at the end of Second World War by 1949 and expelled its Japanese residents, ठीक है ना। सो इसको सोवियत यूनियन ने क्या कर लिया, उस समय इसको सीज कर लिया था सेकेंड वर्ल्ड वॉर में, and by 1949 and had expelled its Japanese resident, और यहां से जो जापानीज रेसिडेंट थे उन सभी को यहां से निकाल दिया। Tokyo claims that the disputed islands have been part of Japan since early nineteen century, और जापान ये कह रहा है कि ये जो डिस्प्यूटेड आइलैंड है इसके ऊपर जापान का जो है नियंत्रण रहा है 19वीं शताब्दी की शुरुआत से, यानी कि since nineteen century, early decades of nineteen century, ठीक है। So this is a dispute. So what lies behind the dispute? According to Tokyo अगर हम लोग बात करें तो Japan sovereignty over the island is confirmed by several treaties like Shimoda Treaty of 1855. So according to Tokyo, अगर बात करें जापान की जो sovereignty over the island is confirmed by several treaties, कई जो पास्ट में कई ट्रीटी हुए हैं। शिमोडा ट्रीटी हुआ 1855 में, द 1875 में एक ट्रीटी हुआ, treaty for exchange of Sakhalin और for Kuril Island, Treaty of Saint Petersburg and the Portsmouth Treaty of 1905, signing after the Russo-Japanese War 1904-5 में, which Japan had won. Russia on the other hand claims the Yalta Agreement 1945 and the Potsdam Declaration 1945 as proof of sovereignty and argues that San Francisco Treaty of 1951 is legal one.
is legal one, evidence that Japan had acknowledged Russian sovereignty over the island. अब ये कहा कि भाई जापान ने कहना शुरू किया कि भाई हमारे पास है, हमारे पास ये सारे हैं जो बताते हैं कि नाइनटीन सेंचुरी से अर्ली टाइम से हमारे पास रहा है, और रशिया ने कहा कि भाई देख लो ये सारा याल्टा जो है डिक्लेरेशन है, हमारे अग्रीमेंट है ये, और जो पोट्सडम डिक्लेरेशन है, सैन फ्रांसिस्को ट्रिटी है, जिसमें कि रशिया ने जापान ने ये मान लिया कि इसके ऊपर रशिया का सॉवरेनिटी है, तो ये भाई आपका कहां से हो गया, ठीक है। So this is the discussion, this was in the news guys. Are you getting my points? I believe you must be getting all these things guys, ठीक है। सो चलिए हो गया। अच्छा, रात में आज हम लोग बात करेंगे रैपिड रिवीजन सीरीज। इसमें भी अपना मॉडर्न हिस्ट्री के कुछ टॉपिक्स चल रहे हैं जो मैंने कहा था, जो कंटेम्प्रेरी जो भी आपकी एग्जामिनेशन में भी आने की संभावना है उन सभी को हम लोग कवर कर रहे हैं। सो, कल अनफॉर्चुनेटली आपकी क्लास नहीं हुई, I was all set to take class but there was certain technical issue जिसकी वजह से क्लास आपकी लाइव नहीं थी, तो इसलिए क्लास ले नहीं पाया। आज आपकी क्लास है, कल भी आपकी क्लासेस होंगी, परसों भी आपकी क्लासेस होंगी। So we are going to take a class in the series, ठीक है ना। हम लोग लेते रहेंगे, हम लोग बात करते रहेंगे इस सेशन में। सो आप सभी लोग इसमें आइए। एंड पीओपी की क्लास शाम के सात बजकर के पांच मिनट पे आज है। पीओपी में साइंस की आज आखिरी क्लास होगी, science and technique basic science की आज आखिरी क्लास होगी जिसको हम लोग करने वाले हैं गाइस, ठीक है। So don't forget to join it at seven P M. और रात के नौ बजे हम लोग बात करने वाले हैं किसके ऊपर में, आ, अपना rapid revision series with Pawan sir, ठीक है। Crack films rapid revision series with Pawan sir, ठीक है, अपने यूट्यूब पे। जो सात पांच पीओपी है वो Unacademy के ऐप पे होगा। रात के नौ बजे वाली क्लास यूट्यूब पे अपनी होगी, यहीं पे होगी जहां हम लोग हिस्ट्री में बात करेंगे। कल तकनीकी कारण से क्लास आपकी लाइव नहीं हो पाई थी, इसलिए मैं क्लास नहीं ले पाया, otherwise I was all set to take your class, but anyways no worries, ठीक है, हम लोग कर लेंगे इसको। मैंने कहा कि पंद्रह से बीस दिन हम लोग कवर करेंगे तो हम लोग कर लेंगे, ठीक है, we are going to cover it. So what lies behind the dispute is this, ठीक है सर। चलिए आप लोग बता दूं कि प्लस Subscription ये जीएस का, और ये आप देखें जीएस आइकॉनिक के Subscription के जो प्राइसेस हैं three months, two months, three years, two year और वन ईयर का, ठीक है। It is the right time to take the subscription. जो लोग दो हज़ार तेईस के लिए प्रिपेयर कर रहे हैं, दो हज़ार चौबीस के लिए कर रहे हैं, उनके बिल्कुल राइट टाइम है। Don't miss this opportunity, don't miss this time. अगर आपने टाइम मिस किया, देखिए because time is very much a currency, आप ये जान लीजिए एक पूंजी होती है यह हाथ में। ये पानी के जिस तरीके से आपको रोकने की कोशिश करें मुट्ठी में पानी हो या बालू हो, वो रुकता नहीं है, वो हाथ से निकल जाता है, उसी समय भी निकलता है, समय का भी प्रवाह है, ठीक है। Just try to recognise your time, ठीक है ना, अपने टाइम को रिकॉग्नाइज करें एंड जस्ट टेक। मेरी कई क्लासेस अभी शुरू हो रही हैं, अभी जस्ट तीन चार दिनों के अंदर ही पॉलिटी की क्लास आ रही है, वह हिस्ट्री की क्लास आ रही है, न्यू बैचेस आ रहे हैं, you can join them इधर, ठीक है। सो दो साल का देखें, अगर देखें तो चौहत्तर हजार चार सौ नब्बे रुपए का है, मेरा कोड अप्लाई करके आप उसको ज्वाइन कर सकते हैं, ठीक है। सो अभी यहां पर मैं आपको टेन परसेंट डिस्काउंट दिया जा रहा है, लेकिन अभी अट्ठाईस तारीख तक आपको टेन परसेंट नहीं बल्कि ट्वेंटी परसेंट का डिस्काउंट आपके पास अवेलेबल है। सो गेट दिस अपॉर्चुनिटी। इसी तरीके से तीन साल, दो साल, एक साल का अगर आप देखते हैं एक लाख पंद्रह हजार सात सौ नब्बे रुपए का, यू अप्लाइड माई कोड, तो अगेन ट्वेंटी परसेंट डिस्काउंट आपको मिलेगा, ना कि टेन परसेंट डिस्काउंट मिलेगा। Twenty percent discount you are going to get it, ठीक है ना, बीस परसेंट डिस्काउंट। इसी तरीके से ऑप्शन पे भी है, तीन साल, दो साल, एक साल का, you have to apply this code, Pawan ten का code apply and get the benefit. जो भी आपके पास बेनिफिट आ रहा है वो ले। और मैं कहूँगा कम से कम अठारह से बीस महीने का कोर्स होना चाहिए, तो दो साल का कोर्स जरूर लीजिए। सो स्पेशल क्लास डिटेल्स, ये दोनों क्लासेस हो चुकी हैं, polity, environment, ecology and history, science is going, आज इसकी भी आज आखिरी क्लास है, ये हम लोग कर रहे होंगे। अपकमिंग प्लस जो कोर्सेज मेरे हैं इंडियन पॉलिटी एंड हिस्ट्री का है, enrol it using my code PAWAN10. This is my code PAWAN10, just to be under my guidance and mentorship. When you are coming through this code, तो आपको मेरा पर्सनल गाइडेंस के अलावा there is a lots of thing that you are going to get.
But for those who are in the plus group, ठीक है ना, जो प्लस कैटेगरी में उनका जो ये केवल आ, मेरे गाइडेंस ही नहीं, तो there lots of thing, there is material content, जो भी है बुक्स, मतलब कि जो कुछ भी है नोट्स वगैरह that you can get over here, ठीक है ना, जो भी है आपके पास question papers and everything. So Unacademy goal अगर हम लोग बात करें तो ये आपके पास है 20% ऑफ ऑल द Subscriptions पे आपको डिस्काउंट मिला टिल twenty fifth, twenty eighth of April तक। पच्चीस, छब्बीस, पच्चीस को शुरू हुआ था, टुडे इज ट्वेंटी सिक्स या ट्वेंटी सेवन, आज ट्वेंटी सेवन है, कल कल तक आपके पास अपॉर्चुनिटी है कि 28 तारीख तक आपके पास opportunity, you can take this opportunity, grab this opportunity you should. And this is my code PAWAN10, इस कोड को अप्लाई करके you should take the subscription, ठीक है ना, don't forget to take this opportunity, ठीक है। So this is my code Unacademy goal, achieve your exam goal with us. For the first time extending UPSC CSE prelims practice booklet offer आपके पास है, जिसको वैलिड कर दिया गया है 30 अप्रैल तक। अगर आप ले रहे हैं या अभी कुछ दिनों का आपके हाई डिमांड के ऊपर इसको बढ़ा करके 30 अप्रैल कर दिया गया है। ये जो बुक्स आपके पास प्रैक्टिस सेट का है वो 30 अप्रैल तक बढ़ा दिया गया है। एक जो 25 तारीख तक था आपके डिमांड के ऊपर उसको 30 अप्रैल तक जो भी Subscription ले रहे हैं 1 ईयर एंड अबव का, ठीक है ना, यहाँ पर देखें both iconic and plus subscription 1 year and above, उन सभी के लिए एलिजिबल होगा, आप ले ही सकते हैं इसको Subscription. तो उसके साथ ये आपको फ्री ऑफ कॉस्ट मिलेगा। जो आपको बुक्स हैं वो तो पहले मिल ही रही है, अभी आपके पास ये जो है वो क्वेश्चंस भी आपको मिलेंगे। 10,000 प्लस एक्सपर्ट क्यूरेटेड क्वेश्चंस हैं, 10 प्रिंटेड बुक्स लेट्स मिलेंगे और प्रीवियस के क्वेश्चन पेपर भी आपको मिलेंगे, कहीं भटकने की आपको आवश्यकता नहीं होगी। UPSC CSE मेगा Combat होने वाला फर्स्ट ऑफ मई को, ठीक है, 56 क्वेश्चंस 60 मिनट्स होंगे, हाईलाइट द कॉम्बैट्स, ये सारी चीजें आप देख पा रहे हैं। प्रीलिम्स स्पेशल होने वाला है, ये अवेलेबल है हिंदी और इंग्लिश दोनों में होगा। PAWAN10 का कोड अप्लाई करके इसे ज्वाइन जरूर करके रखें, ठीक है ना, फर्स्ट ऑफ मई को, राइट। इसके अलावा अभी free comprehensive interview guidance programme चला है फॉर UPSC CSE 2021, 170 plus topper selected last year हुए हैं। You can also be the part of that अगर आपने मेंस को क्लियर किया है तो, ठीक है। और जब भी आप मेंस क्लियर करेंगे तो आपके लिए फ्री और कॉम्प्रिहेंसिव जो है सो इंटरव्यू गाइडेंस प्रोग्राम चलता रहेगा, don't worry for that. Iconic subscription के बारे में बात करें, that is the most important thing. मैं बताऊं कि यहाँ पर personal question and live mentorship मिलता है। Mains question answer writing that मुझे बहुत अच्छा लगता है। इसमें क्या है कि देखिए कई बार जब आप पढ़ लेते हैं तो आपको क्वेश्चन आंसर लिखते हैं, आपको हर कोई कहता है कि आपको लिखने की प्रैक्टिस करनी चाहिए, लिखना आपके हाथ में, लेकिन उसको जज करना that is not in your hand, because आप हमेशा डाउट में रहेंगे, आप खुद से जज करेंगे। तो you need to have a coach, आपको कोई ऐसा हो जो आपको बताए कि हाँ देखो इसमें ये गलतियां हैं, केवल आपको गलतियां ही ना बताए बल्कि आपको बताए कि इसमें क्या चीजें और ऐड की जा सकती है, what you can put into, ठीक है, योर आंसर्स। तो ये मेंस क्वेश्चन आंसर राइटिंग में that's one most important. उसके अलावा एक लंबा सफर तय करना होता है UPSC की तैयारी में आपको, उस समय हमेशा एक कोच और लाइव मेंटोर की जरूरत होती है। जब कभी भी आपको लगे कि कोई भी आपके अंदर दुविधा है in regard to your preparation, then you can get it short, ठीक है। इसके अलावा पढ़ाई कैसे करना चाहिए, कितना करना चाहिए, study planner, open house with educators, कई लोगों को ये दिया है, ये आप लोगों को मालूम ही होगा, open study planners and open house with educators, you can be the part of that. आप लोन लेके भी पढ़ाई लिखाई कर सकते हैं। इसी वीडियो के नीचे Unacademy का लोन भी दिया गया, जहां आप मेरा नाम, मेरा कोड डाल करके अपने लोन के लिए आप ट्राई करें और जैसे आप अपने डिटेल्स के साथ अप्लाई करें, after some time you will receive a call from Unacademy. आप उनको बताएं कि PAWAN10 का कोड अप्लाई करके हमें ये Subscription लेना, they will be helping you out, ठीक है।
इसके अलावा न्यू बैचेस आज से शुरू हो रहे हैं ट्वेंटी सेवन्थ ऑफ अप्रैल से कई बैचेस शुरू हैं, बाइलिंगुअल बैचेस 2024 के लिए, 2023 के लिए, और ये सारे batches you can be the part of this group. This is your love to us, ये सारे का सारा आपका फीडबैक है हमारे लिए। Thank you very much guys, like and share करें इस सेशन को अगर आपको अच्छा लगा है तो, and don't forget to subscribe this channel and hit the icon bell to get the notification of each and every classes on this platform. And PDF के लिए ये पीडीएफ आपको ज्वाइन करना है, पॉलिटी गुरु के टेलीग्राम ग्रुप पे चले जाइए, ठीक है ना, यहाँ पर मैं आपको जो है सो आपको ये पीडीएफ इसकी सारी मिल जाएंगी, ठीक है गाइस। एंड आई बिलीव कि आपके पास सारी चीजें होंगी। और दूसरी बताऊं कि 2 बजे की क्लास उसी तकनीकी कारण से, जिस कारण से कल रात की 9 बजे की क्लास आपकी नहीं हो पाई, उसी तकनीकी कारण से 2 बजे की क्लास भी नहीं है, ठीक है। तो आप लोग सभी लोग मेरे साथ जुड़े, कहाँ पे हम मिलते हैं रात के 9 बजे अब हम लोग अपने नेक्स्ट क्लास में, that is your rapid revision series, जहां हम लोग भी बात करने वाले हैं, जो टॉपिक हमारे चल रहा है उसी में करेंगे। तो ये ज्यादा लंबा टॉपिक नहीं, समय नहीं होगा, पंद्रह से पंद्रह बीस से बीस दिन का ये समय है जिसमें हम लोग पूरा का पूरा सिलेबस कवर करने वाले हैं, ठीक है guys. Bye bye, take care everyone, lots of love and the blessings, bye, take care everyone, hope to see you in the next session. And Unacademy के ऐप पे सात बजकर पांच मिनट पे हम लोग बेसिक साइंस की आखिरी क्लास कर रहे हैं, उसका लिंक भी अभी मैं शेयर कर दूंगा टेलीग्राम ग्रुप पे।